दोस्तों, लास्ट वीडियोस के अंदर हमने bank account group, branch and division group और कैपिटल ग्रुप के बारे में समझा था और कौन-कौन से लेजर्स उसके अंदर तैयार किए जाते हैं इनके बारे में हमने डिस्कस किया था। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Cash In Hand Group के बारे में। देखिए, जो Cash In Hand Group होता है वो टैली में बहुत ही कम यूज किया जाता है, क्योंकि कैश का लेजर टैली में हमें पहले से ही बना हुआ मिलता है, इसलिए हम Cash In Hand Group का यूज कम कर पाते हैं। Cash In Hand के अंदर सिर्फ कैश अकाउंट का ही लेजर बनता है। इसके अलावा एक और लेजर बनता है जिसका नाम है पैटी कैश। पैटी कैश का मतलब क्या होता है कि बड़ी-बड़ी कंपनीज के अंदर छोटे-मोटे खर्चों के लिए एक असिस्टेंट हायर किया जाता है जिसे पैटी कैशियर कहा जाता है। फॉर एग्जांपल, चाय कॉफ़ी का खर्चा हो गया, पेट्रोल डीजल का खर्चा हो गया, स्टेशनरी का खर्चा हो गया, ये सारे छोटे-मोटे खर्चे हैं। और इन खर्चों के लिए मैनेजर क्या करता है, एक असिस्टेंट हायर कर लेता है और उसे कुछ पैसे दे देता है ताकि वो इन खर्चों को संभाल पाए। उसके बाद मैनेजर उस असिस्टेंट से सब हिसाब किताब ले लेता है कि उसका पैसा कितना खर्च हुआ है। तो जो असिस्टेंट हमने हायर किया है उसे पैटी कैशियर कहा जाता है और जो उसको पैसा दिया है वो पैटी कैश कहलाता है। जो पैटी कैश का जो लेजर बनता है टैली में उसे Cash In Hand Group के अंदर ही हम रखते हैं। और कैश लेजर और पैटी कैश लेजर का जो नेचर है वो एसेट का होता है, यानी संपत्ति का, और इनका जो बैलेंस है वो बैलेंस शीट की एसेट साइड में शो होता है। यानी कि Cash In Hand Group में सिर्फ दो ही लेजर बनते हैं, एक कैश का और एक पैटी कैश का। इसके अलावा कोई भी ledger Cash In Hand Group में नहीं बनता। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हुआ होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ग्रुप के साथ। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ एक मैग्नेट की तरह Magnet Accounting पर। Thank you guys.